हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएँ।
Jyotish Ratan Kendra चैनल पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। मेरे प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आप सभी को बहुत बहुत प्यार भरा नमस्कार। तो प्रिय साथियों, आज हम आपके साथ जो बात करने वाले हैं, आपके अपने मंथली राशिफल को लेकर के बात होगी। और ये मंथली राशिफल प्रिय साथियों अक्टूबर 2023 का है और पूर्ण रूप से लगन राशि पर आधारित है, ये चंद्र राशि पर आधारित नहीं है। और अभी जो आज हम चर्चा करेंगे इस वीडियो के दौर, इस वीडियो में आपके साथ, जो हमारे सिंह लगन राशि के जो मित्र हैं उनके विषय में बात करेंगे, बताएंगे कि अक्टूबर 2023 आपके लिए किस किस प्रकार के रिजल्ट्स किस किस क्षेत्र में लाने की अच्छी संभावना बन रही है, चाहे वो अच्छे रिजल्ट्स हैं, चाहे पॉजिटिव हैं या निगेटिव हैं, वो बात बात की है। लेकिन अभी तो हम आपके साथ जो इस कार्यक्रम के दौरान जो चर्चा करने वाले हैं, अलग-अलग क्षेत्रों में बताएंगे कि भाई सिंह लगन राशि के जो हमारे मित्र हैं उनको अक्टूबर 2023 में किस प्रकार के रिजल्ट्स मिलने की संभावना बनती है। जहां तक इस बात का प्रश्न है कि भाई जो पॉजिटिव हैं, चलिए उनकी तो बात ही क्या करनी, वो तो पॉजिटिव हैं ही। जहां पर कुछ नेगेटिव रिजल्ट्स की भी बात है, उनको लेकर के हमारा यही कहना रहता है हमेशा अपने साथियों से कि आपको परेशान नहीं होना, घबराना नहीं है, क्योंकि हम राशिफल की बात जब करते हैं उसके अंत में जा, जा करके हम आपको कुछ अच्छे, आसान, सरल, सिंपल रेमेडीज यानी उपाय देते हैं। आप उन उपायों को करें तो हम आपसे एक तरीके से ये गारंटी के साथ कह सकते हैं, निश्चित रूप से कह सकते हैं कि आपकी परेशानियां बहुत दूर, मतलब काफ़ी हद तक दूर हो जाएंगी और आपको काफ़ी हद तक सुकून और शांति मिलेगी। और आपके जो रिजल्ट्स हैं वो भी जो निगेटिव आने की बात थी उनमें भी बहुत मात्रा उनकी बहुत कम रह जाएगी, जिससे आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो प्रिय साथियों, अब वो ग्रहों की स्थिति जिसकी मैं बात कर रहा हूं कि भाई ग्रहों की स्थिति के आधार पर अच्छे या बुरे परिणाम जो प्राप्त होंगे, वो ग्रहों की स्थिति से भी आपको अवगत कराना चाहेंगे कि भाई अक्टूबर 2023 में आप सिंह लगन राशि के जो जातक हैं उनके चार्ट में ग्रहों की स्थिति कैसी रहने वाली है। हालांकि पिछले कुछ समय से कुछ ग्रहों की स्थिति अच्छी नहीं चल रही है अभी, और ये नौ ग्रह होते हैं, देखिए नौ के नौ ग्रह जो हैं ना तो कभी सारे ग्रह अच्छी ही पोजीशन में रहते हैं, कभी ऐसा नहीं होता, और ना ही खराब पोजीशन में रहते हैं। कुछ अच्छी पोजीशन में रहते हैं, कुछ खराब में रहते हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि ज़्यादा ग्रह अच्छी पोजीशन में आ जाते हैं या ज़्यादा ग्रह खराब पोजीशन में आ जाते हैं। तो अभी जो इस फिलहाल सिचुएशन है वो कुछ इसी प्रकार से है कि ज़्यादातर ग्रह जो हैं उनकी स्थिति कमज़ोर है या ख़राब कह सकते हैं या अशुभ कह सकते हैं। लेकिन परेशान होने की कोई आवश्यकता नहीं, उसमें आप भी हैं, हम भी हैं, सब हैं। बस जो हमारे ज्योतिष शास्त्र में आसान और सरल उपाय दिए गए हैं, हम उनके विषय में आपको जानकारी देंगे, वो आप जरूर करें और उसके करने से आपको परेशानियों से मुक्ति मिलेगी। तो सबसे पहले आइए हम आपको ग्रहों से अवगत करा देते हैं स्थिति से जो अक्टूबर 2023 में रहने वाली है। और आपको ये भी बताना चाहेंगे कि ठीक हमारे पीछे स्क्रीन पर जो आप चार्ट देख रहे हैं, इस चार्ट में ग्रहों की स्थिति को बहुत ही स्पष्ट रूप से दर्शाया गया है। कौन सा ग्रह किस घर में बैठा है, किस रा, राशि में बैठा है, किस ग्रह के साथ उसका संबंध बन रहा है, तो ये सारी स्थिति यहाँ से आपको क्लियर हो जाती है। लेकिन इसके अतिरिक्त कुछ ऐसे भी ग्रह हैं जो अपना राशि का परिवर्तन भी करेंगे, उनके विषय में भी हम आपको जानकारी देना चाहेंगे। तो ये सारी जानकारी संक्षेप में आप तक हम पहुंचाना चाहेंगे। तो प्रिय साथियों, आइए चर्चा को आगे बढ़ाते हैं और ग्रहों की स्थिति से आपको अवगत कराते हैं। सबसे पहले बात करते हैं सूर्यदेव की। देखिए, सूर्यदेव अभी आप सिंह लगन राशि के जो जातक हैं हमारे, उनके चार्ट में द्वितीय भाव सेकंड हाउस में कन्या राशि में बुध ग्रह के साथ बने हुए हैं। कहने को तो ये दिखता है बुध आदित्य राजयोग, लेकिन मेरे प्रिय साथियों ये आदित्य राजयोग नहीं है, क्योंकि बुध की स्थिति यहाँ बहुत कमजोर है, बुध अस्त अवस्था में है। जी हाँ, अब अस्त अवस्था में रहने से क्या होता है कि जो राजयोग बनते भी हैं उसके भी परिणाम अच्छे प्राप्त नहीं होते हैं और बहुत लोग उसको अच्छा ही मान के चलते हैं, लेकिन परिणाम जो है ये सच्चाई है कि अच्छे नहीं मिल पाते हैं। अब क्या है कि सूर्य जो है 17 अक्टूबर को यहाँ से अपना राशि परिवर्तन करके निकलेंगे बाहर, और कहाँ जाएंगे वो थर्ड हाउस में जाएंगे, जहाँ पर तुला राशि है, सात लिखा हुआ है, जहाँ पर मंगल और केतु हैं। तो वो अपनी नीच राशि में चले जाएंगे सूर्य 17 अक्टूबर से, और माह के अंत तक वहीं रहेंगे। और वहाँ पर फिर थर्ड हाउस में उनका अपने परम मित्र ग्रह मंगल के साथ संबंध बनेगा माह के अंत तक, अपने शत्रु ग्रह केतु के साथ उनका संबंध बनेगा 30 अक्टूबर तक, और बुध के साथ भी उनका वहां पर जाकर के संबंध बनेगा, लेकिन वो बनेगा 18 अक्टूबर से लेकर माह के अंत तक, क्योंकि बुध ग्रह जो है ये 1 अक्टूबर को अपनी स्वयं की राशि कन्या में इनका प्रवेश होगा। सिंह राशि से निकल करके आएंगे लगन भाव से, जहां पर 5 नंबर लिखा है वहां से ये आएंगे निकल के अपनी मित्र राशि से 1 अक्टूबर को, और ये आएंगे अपनी स्वयं की राशि में, जो इनकी मूल त्रिकोण राशि भी है, उच्च राशि भी है। और यहाँ पर आकर के क्योंकि इनको सूर्यदेव का साथ मिलेगा तो ये 3 अक्टूबर को अस्त हो जाएंगे। आए तो ये थे 1 अक्टूबर को मार्गी और उदय अवस्था में अच्छी पोजीशन में, लेकिन सूर्य के साथ आ गए तो अस्त हो गए। अब क्योंकि अस्त हो गए तो बुध की स्थिति कमजोर हो गई। अब ये यहाँ पर रहेंगे 18 तारीख तक। 18 को ये फिर यहाँ से अपना भी राशि से निकलेंगे, कन्या राशि से सेकंड हाउस से, और ये फिर जाएंगे मित्र राशि तुला में थर्ड हाउस में 18 अक्टूबर को, और माह के अंत तक फिर वहीं रहेंगे। कैसी अवस्था में रहेंगे ये? मार्गी और अस्त अवस्था में।
अब आते हैं मंगल की बात कर लेते हैं। मंगल ग्रह भी जो है तीन अक्टूबर को अपनी शत्रु राशि कन्या से यानी कि द्वितीय भाव से, सेकंड हाउस से निकल करके राशि परिवर्तन करते हुए और अपनी सम राशि तुला में प्रवेश करेंगे यहाँ पर। और जब ये यहाँ पर आएंगे तो ये भी जो है मार्गी और अस्त अवस्था में ही इनका प्रवेश होगा तुला राशि में, और फिर ये माह के अंत तक यहाँ बने रहेंगे। तो साथियों, मंगल के बाद अब बात कर लेते हैं आगे शनिदेव की। देखिए, शनिदेव जो हैं वो अपनी स्वयं की राशि सेवेंथ हाउस में कुंभ राशि में बने हुए हैं, अपनी राशि है उनकी, मूल त्रिकोण राशि है, स्वयं की अपनी खुद के घर में है। लेकिन क्या है कि ये भी उल्टी चाल चल रहे हैं, वक्री स्थिति में है और पूरे माह इनकी स्थिति ऐसी ही रहने वाली है, कोई बदलाव नहीं दिखेगा। केतु की भी बात कर लेते हैं। केतु काफ़ी लंबे समय से तुला राशि में चल रहे हैं, थर्ड हाउस में आप सिंह लगन राशि के जो जातक हैं उनके चार्ट में। लेकिन अब केतु जो है तीस अक्टूबर को अपना राशि का परिवर्तन करेंगे और ये कन्या राशि में प्रवेश इनका होगा। अब जब ये कन्या राशि में प्रवेश होगा तो कन्या राशि में फिर ये लंबे समय तक रहेंगे, यानी कि सेकंड हाउस में चले जाएंगे ये। तो साथियों, अब जब ये वहाँ पर चले जाएंगे तो काफ़ी राहत मिलेगी लोगों को, क्योंकि इनके साथ साथ राहु भी अपना राशि परिवर्तन करेंगे। अब राहु की बात कर लेते हैं। देखिए, राहु जो है वो अभी अपनी शत्रु राशि मेष में नवम भाव में बने हुए हैं अपने समग्रह गुरु बृहस्पति के साथ। अब जब बृहस्पति और राहु एक साथ बैठते हैं तो आपको हम बता ही चुके हैं कई बार पहले भी कि ये चांडाल दोष का निर्माण हो जाता है। और जब भी ये चांडाल दोष का निर्माण होता है, किसी भी जातक की कुंडली में हो या फिर गोचर में हो, तो ये जिस घर में होता है उसी घर से संबंधित अशुभ परिणाम जातक को देखने को मिलते हैं। लेकिन अब अच्छी बात यह है कि अब ये खराब समय का अंत होने जा रहा है, क्योंकि राहु और केतु दोनों तीस अक्टूबर को अपना राशि का परिवर्तन करने वाले हैं। जी हाँ, और राहु जो है बृहस्पति का साथ छोड़ेंगे और फिर ये बृहस्पति के ही घर में, बृहस्पति की राशि में, मीन राशि में अष्टम भाव में इनका प्रवेश हो जाएगा और केतु चले जाएंगे सेकंड हाउस में कन्या राशि में, अपनी सम राशि में तीस अक्टूबर से। तो बस इस अक्टूबर अक्टूबर की समस्या और कह सकते हैं राहु बृहस्पति के चांडाल दोष के कारण। बाकी जो कुछ और ग्रह हैं, सूर्य है, मंगल है, बुध है, उनकी स्थिति थोड़ी कमज़ोर है। यूँ तो वक्री जो है, उल्टी चाल जो है बृहस्पति और शनि भी चल रहे हैं, तो लेकिन इनकी भी स्थिति धीरे धीरे जाकर के ठीक होगी। अब धीरे धीरे आगे जो है ग्रहों की स्थिति अच्छी होने होने जा रही है और जैसे जैसे अच्छी होगी आपके जीवन में भी चीज़ें अच्छी होंगी।
तो प्रिय साथियों, अब बृहस्पति की भी बात कर लेते हैं अंत में। बृहस्पति जो है वो भी अपनी मित्र राशि हो तो मेष में नवम भाव में राहु के साथ बैठे हुए हैं, लेकिन ये भी जो है वक्री स्थिति में पिछले कुछ समय से ये भी उल्टी चाल चल रहे हैं, तो उदय अवस्था में, लेकिन वक्री हैं, उल्टी चाल चल रहे हैं और इनकी ऐसी स्थिति रहने वाली है, कोई बदलाव नहीं होगा पूरे अक्टूबर के महीने में। बस अब शुक्र की बात रहती है, शुक्र की बता देते हैं आपको। शुक्र जो है ये एक अक्टूबर को अपनी शत्रु राशि कर्क से निकलेंगे, यानी कि द्वादश भाव से, ट्वेल्थ हाउस से निकल करके आकर के ये लगन भाव में आएंगे और अपनी शत्रु राशि सूर्य के घर में प्रवेश करेंगे, क्योंकि जहां पर पांच नंबर लिखा हुआ है वहां पर शुक्र बैठे हुए हैं, तो यहां पर ही आ जाएंगे एक अक्टूबर को। बात अच्छी ये है शुक्र के केस में कि शुक्र जो है मार्गी भी हैं और उदय भी हैं, बस शत्रु राशि में इनका प्रवेश रहेगा एक अक्टूबर से और ये पूरे माह यहाँ पर बने रहेंगे। तो ये है ग्रहों की स्थिति जिससे अभी हमने आपको अवगत कराया है। अब इन ग्रहों की स्थिति के आधार पर आप सिंह लगन राशि के जो हमारे मित्रगण हैं उनको भिन्न भिन्न क्षेत्र में किस किस प्रकार के परिणामों के मिलने की संभावना अधिक बन रही है, इसकी चर्चा हम आपके साथ करने जा रहे हैं। और जैसा मैंने कहा था कि अंत में हम आपको कुछ रेमेडीज भी देंगे। तो प्रिय साथियों, सबसे पहले बात करेंगे आपके करियर की, आपके प्रोफेशन की। तो मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि इतना कुछ ग्रहों की स्थिति खराब होने के बावजूद, यानी कि जिसमें बुध अस्त हैं, मंगल अस्त हैं, सूर्य नीच राशि में रहेंगे और राहु बृहस्पति का चांडाल दोष है, बृहस्पति उल्टी चाल चल रहे हैं, शनि उल्टी चाल चल रहे हैं, उसके बावजूद आपका जो करियर है, आपका जो कार्य क्षेत्र है, कर्म क्षेत्र है, चाहे आप रोजगार में हैं चाहे व्यापार में हैं, वो सामान्य गतिविधियां बनी रहेंगी, सामान्य रूप से चीज़ें चलती रहेंगी। ना आपको बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस होगा आपके कार्य क्षेत्र में, ना कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम कोई फेस करनी पड़ेगी। ऐसा भी नहीं है कि सारी चीज़ें बहुत आसानी से हो जाएं, बस समय जो है वो आपका कार्य क्षेत्र में जितने भी रिजल्ट्स हैं आपको मध्यम तौर पे सामान्य से मध्यम मिलते रहेंगे। और ये भी एक बहुत अच्छी बात होती है, बड़ी बात हो जाती है कि अगर हमें जो भी काम हम जहाँ पर भी करते हैं, जैसा भी काम करते हैं, अगर हमें उन कार्यों को करने में कोई परेशानियों का सामना नहीं करना पड़ रहा है, तो ये भी अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। और इसी प्रकार की स्थिति या परिस्थिति आपके केस में बनती है सिंह लगन राशि के जो जातक हैं अक्टूबर के महीने में। तो करियर आपका सामान्य से मध्यम चलता रहेगा, करियर को लेकर के कोई मुझे विशेष प्रॉब्लम, समस्या यहाँ पर नज़र नहीं आती है। और दूसरी बात, आपका जो व्यक्तित्व है वो भी लोगों को अपनी ओर आकर्षित करेगा, प्रभावित, आपका एक इन्फ्लुएंस आप बना के रखेंगे लोगों पर। चाहे बाकी चीज़ें आपके अनुकूल ना हो, चाहे बाकी चीज़ें आपको ना मिल पाएँ पूरे अक्टूबर के महीने में, लेकिन एक आपका प्रभुत्व और आपका एक इन्फ्लुएंस जरूर बना रहेगा। और जब व्यक्तित्व का व्यक्तित्व जो होता है उसका एक आकर्षण लोगों में बना रहता है, एक प्रभाव बना रहता है। तो आधे से ज़्यादा काम तो आपके व्यक्तित्व के ही आधार पर, आपकी पर्सनैलिटी के बेस पर ही हो जाते हैं। उसमें आपको कुछ ज़्यादा, कोई बहुत ज़्यादा एफर्ट करने की आवश्यकता नहीं रहती। तो यहाँ पर कुछ ऐसी स्थिति मैं बनते हुए देख रहा हूँ आपके केस में अक्टूबर के महीने में कार्य क्षेत्र में आपके करियर से रिलेटेड। अब आगे बात कर लेते हैं कि भाई इनकम कैसी रहेगी। देखिए इनकम में रुकावट मुझे दिखती है, इनकम में रुकावट जरूर दिख रही है। शुरू के जो कुछ एक आध हफ्ता है अक्टूबर का, उसमें तो कुछ स्थिति ठीक है, धन का आगमन हो जाएगा, लेकिन बाकी का जो महीना निकलेगा आगे उसमें थोड़ा सा धन में आगमन में या तो कह सकते हैं रुकावट या कमी रहेगी, उसका अच्छी तरह से आपको अनुभव भी होने वाला है। और इसके बाद सुखों की बात कर लेते हैं। सुखों में भी आपको कमी का एहसास होगा, यानी कि सुख सारे होते हुए भी आप उनका पूरा भरपूर एंजॉय उनको नहीं कर पाएंगे चीज़ों को। जो भी आपके ऐश और आराम की चीज़ें हैं जो उपलब्ध हैं आपके लिए, उनका भरपूर लाभ आप नहीं ले पाएंगे, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कमी रहेगी। और आपको एक बात यहाँ पर और बताना चाहेंगे कि देखिए कार्य क्षेत्र में आपके ये बात बहुत आप नोट करें इस बात को, ये बहुत महत्वपूर्ण बात है जो हम बता रहे हैं कि एक तो आपके मन में और शरीर में आलस्य बहुत रहेगा। कोई भी कार्य करने के लिए आज करेंगे, कल करेंगे, सुबह करेंगे, सुबह आई तो शाम करेंगे, ये चीज़ बहुत दिल और दिमाग पर छाई रहने वाली है इस महीने। लेकिन ये चीज़ें आपका सारा काम बिगाड़ सकती हैं, तो आलस्य ना करें। जबकि ग्रहों का जो स्थिति है वो इसी ओर इशारा करती है कि आपकी स्थिति ऐसी रहने वाली है, यानी आपका एनर्जी लेवल डाउन, आलस्य आपके अंदर भरा हुआ हो, मानसिक तौर पे भी आल, आलसीपन, शारीरिक तौर पे भी, तो ये आलस्य जो है नहीं रहना चाहिए। इसको आपको किसी भी तरीके से दूर करना है, ये ज़रूर ध्यान रखना है और अपने परिश्रम पर बल देना है, क्योंकि यहाँ पर भाग्य का भी सपोर्ट पूरा नहीं मिल पा रहा है। और, और इस महीने तो कमी है, अभी जैसे पहले से चलती आ रही है, अभी भी कमी रहेगी। और आपको बता दें जो कार्य क्षेत्र ऐसे जो कार्य क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, चाहे वो आर्मी है या पुलिस डिपार्टमेंट है या आईटीबीपी है या आपका कोई भी सैन्य बल है, सीआरपीएफ है, जहाँ पर भी हैं आप, वहाँ पर भी थोड़ा सा आपको हो सकता है कि आपके मान सम्मान में कमी का आपको अनुभव हो वहाँ पर, और उसमें कहीं ना कहीं आपसे आपके कार्यों को लेकर के कोई गलती हो हो सकती है, तो वहाँ पर ये चीज़ आपके मान सम्मान में कमी हो सकती है इस, और वो भी महामध्य से ज़्यादा इस बात की संभावना है, मान सम्मान में कमी। तो आपको बहुत सचेत रहना है, सावधान रहना है कि महामध्य से माह के अंत तक आपको कोई मान सम्मान में कमी ना रहे हो जाए। काम जो भी करें बहुत सोच समझ करके करें, जल्दबाजी में ना करें, तो अब आपके लिए चीज़ें थोड़ा ठीक रहेंगी।
वैसे काफ़ी रोमांटिक मूड में रहेंगे आप, रोमांस भी आपके अंदर भरा रहेगा, रोमांटिक ज़्यादा रहेंगे। और अब आपसे बात कर लेते हैं कि भाई अब जब रोमांस की बात हो ही रही है तो भाई लव अफेयर्स और लिव इन रिलेशन की भी बात कर लेते हैं कि कैसी स्थिति रहेगी। तो ये स्थिति जो है आपको बताना चाहूँगा मैं कि महामध्य से यानी कि 18 तारीख से जो आपके बीच में कुछ गलत फहमियाँ होने की संभावना बन रही है, अननेसेसरीली, बिना किसी कारणवश, बिना किसी कारण के ही कई बार हो जाती हैं ऐसी चीज़ें। आपके भी ना चाहते हुए भी, उनके भी ना चाहते हुए कुछ ऐसी बातें बन जाए कि आपको कोई गलतफहमी हो जाए या उनके प्रति या उनको आपके प्रति, तो इस बात से ज़रूर बचिएगा, क्योंकि ग्रहों की स्थिति इस ओर इशारा कर रही है कि महामध्य से 18 तारीख से और माह के अंत के बीच में कोई ना कोई आपके बीच में कुछ गलतफहमी को लेकर के टेंशन बन सकती है और इससे भी आपको बचना होगा। अब आपसे बात करते हैं कि भाई वैवाहिक संबंध कैसे रहेंगे। वैवाहिक संबंध देखिए जी सामान्य से मध्यम के बीच में रहेंगे। वैवाहिक सुख जो हैं आपके वो सामान्य से मध्यम के बीच में रहेंगे। यूँ तो आप पूरे रोमांटिक मूड में भी रहेंगे, ऐसी बात नहीं है, थोड़ा बहुत कुछ कहा सुनी जैसे हो भी जाती है, होती रहेगी, लेकिन उसके बावजूद भी आप सब कुछ कर लेंगे मैनेज। आगे बात करते हैं पारिवारिक संबंधों की। देखिए पारिवारिक संबंध जो है प्रिय साथियों, माह के आरंभ से लेके और माह के मध्य तक तो अच्छे संबंध रहने की संभावना भी है, और लेकिन माह मध्य से और माह के अंत तक का जो समय है उसमें थोड़ा सा आपके एक तरीके से मैं कहूँ कि भाई जो परिजन हैं या पारिवारिक मतलब सदस्य हैं, फैमिली मेंबर्स हैं, वो कहीं ना कहीं हो सकता है कि आपसे खुश ना रहें किसी ना किसी बात को लेकर के या आपके किसी डिसीजन को लेकर के, तो वहाँ पर कुछ थोड़ा सा नाराज़गी बन सकती है या आपके और उनके बीच में थोड़ा सा वैचारिक मतभेद भी बन सकते हैं या फिर अंडरस्टैंडिंग में कमी रह सकती है, ये भी चीज़ है। और आपको बताना चाहेंगे कि थोड़ा सा इस बात का भी ध्यान रखें, देखिए छोटे भाई बहनों के भी सहयोग में कुछ छोटे भाई बहनों की ओर से भी शिकायतें बन सकती हैं, आपको लेकर के उन्हें कुछ शिकायतें हो सकती हैं। कुछ मित्रों को भी आपसे शिकायतें बन सकती हैं आपके, कुछ बड़े भाई बहनों को भी आपसे शिकायतें रह सकती हैं। तो कुछ थोड़ा सा अपना इस प्रकार का रखिएगा कि आप किसी को शिकायत का मौका ना दें। आगे बात करते हैं कि भाई पारिवारिक जीवन की बात हो गई, अब आपसे बात करेंगे शिक्षा को लेके कि जो हमारे सिंह लगन राशि के मित्र हैं उनकी एजुकेशन कैसी रहेगी। देखिए आपकी एजुकेशन अगर आपने अपनी पढ़ाई पर थोड़ा भी ध्यान दिया तो आपके अच्छे गुड रिजल्ट्स जिसको कहते हैं आप प्राप्त कर पाएंगे। अगर थोड़ा भी आपने ध्यान दिया तो आपको अच्छे रिजल्ट्स मिल पाएंगे।
संतान की बात कर लें, संतान के केस में भी कुछ ऐसा ही है। सिंह लगन राशि के जो माता पिता हैं, उनकी जो संतान है, उनके विषय में कहना चाहेंगे कि संतान अगर अपना कार्यों पर ईमानदारी के साथ, सिंसियरिटी के साथ अपना फोकस करेगी तो परिणाम फेवरेबली होंगे, रिजल्ट्स जो होंगे अच्छे होंगे, अनुकूल होंगे। स्वास्थ्य की बात कर लें, देखिए प्रिय साथियों, स्वास्थ्य तो कोई बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं है कि कोई परेशान होने वाली बात है, लेकिन बीच बीच में आपका स्वास्थ्य जो है वो मुझे लगता है ग्रहों को देखते हुए कि बीच बीच में थोड़ा थोड़ा गड़बड़ रहेगा, तो आपको थोड़ा अपने स्वास्थ्य को लेकर के केयरफुल रहना है, लापरवाही नहीं करनी, आप केयरलेस ना हो, इग्नोर ना करें स्वास्थ्य से संबंधित चीज़ों को। तो कहने का भाव यही है कि आप अपनी डेली जो दिनचर्या है उसको भी सही तरीके से फॉलो करें, खान पीन का भी ध्यान रखिएगा, ठीक है, तो आपकी जीवन में चीज़ें वो नॉर्मल तरीके से चलेंगी। तो मेरे प्रिय साथियों, ये तो था आपका राशिफल जिसकी चर्चा अभी हमने आपने सिंह लगन राशि के जातकों से की। अब हम आपको देने जा रहे हैं वो उपाय कि जिनको करने से आपके जीवन में जो भी नकारात्मक रिजल्ट्स मिलने की संभावना बन रही है वो भी ना बने। सबसे पहला कार्य आपने करना है बुधवार के दिन से, बुधवार के दिन से शुरुआत करनी है, मीठी रोटी बनवा करके कुत्ते को, काले कुत्ते को खिलानी है सात दिनों तक लगातार। एक तो ये करना है। दूसरा, अर्गला स्तोत्र का पाठ, दुर्गा सप्तशती माता का जो पाठ होता है दुर्गा सप्तशती का, उसमें अर्गला स्तोत्र होता है, वो आप जरूर करें। और ऐसा करने से, और राहु कवच का भी पाठ जरूर करें। अगर आप इतना करेंगे तो आपके भाग्य का भी सहयोग आपको मिलना आरंभ होगा। दूसरा आपने करना यह है कि सूर्यदेव को प्रातःकाल जल अर्पित करना ना भूलें। तांबे के कलश में एक रोली, एक, एक चुटकी रोली मिला करके और उसको अर्घ को देना है आपको सूर्यदेव को प्रातःकाल स्नान आदि से निवृत्त होके। और 108 बार ओम घृणी सूर्याय नमः मनी मन आपने जाप करना है प्रभु का, सूर्यदेव का। और मंगलवार के दिन आपने, मंगलवार के दिन आपने लाल रंग के चंदन का मस्तिष्क पे तिलक लगाना है, मस्तिष्क पे। और मंगल स्तोत्र का पाठ नियमित रूप से करें। और अगर आप चाहते हैं कि मान सम्मान की भी हानि ना हो, आपका जो है एनर्जी लेवल भी बढ़िया रहे, पराक्रम में वृद्धि हो आपके, आप हार्ड वर्किंग बने रहें, तो फिर आपको हनुमान जी की प्रतिमा पर चोला सिंदूर का ये जरूर चढ़ाएं। और बुधवार के दिन, बुधवार के दिन गणपति जी के श्री चरणों में जाकर के मोतीचूर के दो लड्डू पान के पत्ते पर रख करके वहाँ पर चढ़ा करके आए। बस इतना काम करें आप। इतना काम भी आपने किया तो समझ लीजिए आपकी नैया पार अक्टूबर के महीने में। तो प्रिय साथियों, ये था आप सभी जो हमारे सिंह लगन राशि के जातक हैं, उनका अक्टूबर 2023 का मंथली राशिफल आपको पसंद आया तो लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें, अधिक से अधिक मात्रा में वीडियो को शेयर करें ताकि दूसरे भी लोग इस जानकारी का लाभ आसानी से ले सकें। और यदि आप चाहते हैं कि आने वाले दिनों में जो भी वीडियोस हमारे बनेंगे एस्ट्रोलॉजी के टॉपिक पर, वे नोटिफिकेशन के साथ सीधे आप तक पहुंच पाएँ, तो उसके लिए फिर बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए। जी हाँ, इसी के साथ साथ आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।